हेलो दोस्तों, Dekho Sikho Study में आप सभी लोगों का स्वागत है दोस्तों। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे दोस्तों मैथ के यानी कि गणित का पार्ट नंबर फोर देखेंगे दोस्तों। पांच इंपॉर्टेंट प्रश्न देखेंगे जो आपके एग्जाम में रिपीट किए जा रहे हैं और बार बार ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में आते हैं दोस्तों। पार्ट नंबर फोर है ये, इसके तीन पार्ट हम बना चुके हैं। पांच पांच क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में आते ही आते हैं। जिन लोगों को नहीं विश्वास हो रहा है, अभी जो आपका ssc का एग्जाम cgl का चल रहा है प्री का, तो आप उसमें से भी मिला सकते हैं। जिन लोगों ने एग्जाम दिया होगा उनको पता होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा दोस्तों, आप सभी लोगों के लिए इतनी मेहनत की जाती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो सबसे पहला नंबर प्रश्न हमारे पास आ चुका है दोस्तों, तो थोड़ा सा कलर हम चेंज कर लेते हैं यहाँ पर, तो ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों हम देखते हैं क्वेश्चन में क्या बोला है। क्वेश्चन में बोला है दोस्तों पांच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष में किसी धन का चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर पंद्रह रुपए है, तो आपको बताना क्या है, वह धन कितना होगा, वह धन क्या होगा वो आपको बताना है दोस्तों। तो जिन लोगों को आ रहा है ये करने का प्रोसीजर, जिन लोगों को पता है तो वीडियो को पॉज करके कमेंट बॉक्स में आंसर पहले आप दे लें कि ए सही होगा, मतलब छः हज़ार होगा, बारह हज़ार होगा, पचपन सौ यानी पाँच हज़ार पाँच सौ होगा, या पैंतालीस सौ यानी कि चार हज़ार पाँच सौ होगा। तो सभी लोग कमेंट बॉक्स में आंसर दे लें, पहले आप करने का प्रयास कीजिए दोस्तों, उसके बाद ही आंसर को सॉल्व को आप देखिए। तो मैं बताने जा रहा हूं, जिन लोगों को आ रहा है कमेंट बॉक्स में आंसर दे के ही जो है अपना आंसर चेक करें। तो चलिए बताते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे, क्या मैंने आपको एक ट्रिक बताया था दोस्तों, जिन लोगों ने पहले का मेरा ट्रिक चक्रवृद्धि ब्याज वाला नहीं देखा है तो दो साल का मैंने आपको ऐसा ही कुछ फिगर बनाने को बनाने के लिए बोला था। तो दोस्तों आप चाहें तो इसको सूत्र से भी कर सकते हैं, जो चक्रवृद्धि ब्याज का फॉर्मूला होता है वहां से भी आप करके कर सकते हैं कि जो है दो साल का है तो ऊपर स्क्वायर हो जाएगा, ऐसे ऐसे करके आप कर सकते हैं दोस्तों। लेकिन सबसे आसान जो तरीका है वो मैं आपको बता दूं, तो दो साल का ये होता है, मैंने चक्रवृद्धि ब्याज के लिए आपको बनाया बताया था कि कैसे आप बनाएंगे। तो ठीक है दोस्तों, तो यहां पर दोस्तों मैंने पहली लाइन जो बोला था वो क्या होता है, वो होता है एसआई, और टोटल जो होता है दोस्तों वो होता है सीआई, और दोनों का डिफरेंस जो होगा वो आपका ये होगा। ये सभी लोग जानते होंगे, ठीक है, नहीं जानते तो एक बार मैं जल्दी से रिपीट कर दे रहा हूं। मान लीजिए कोई सौ रुपये है, ठीक है, इसका दो वर्षों का कितना होगा चक्रवृद्धि ब्याज, अगर यहाँ पर बोल देता है तो कैसे आप निकालेंगे। मान लीजिए बोल दिया चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा, या जो है साधारण ब्याज कितना होगा, चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा, तथा उसका अंतर क्या होगा, और ए हमको लास्ट में जो टोटल मिलेगा वो कितना मिलेगा, ऐसे पूछ लिया तो कैसे आप बनाएंगे। तो दोस्तों अगर आप चक्रवृद्धि ब्याज का फॉर्मूला लगाएंगे तो थोड़ा सा आपको अटपटा सा लगेगा और ज्यादा आपको कैलकुलेशन करना होगा। मान लीजिए दो साल का ये है, ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे दस प्रतिशत हमारा है, तो यहाँ पर सौ का दस प्रतिशत जानते हैं, यहाँ पे पॉइंट लगाएंगे दस हो जाएगा दस, तो पहली लाइन में भी आपको दस भरना है। तो दो साल का दोस्तों अगर एसआई की बात करें तो दस दस बीस रुपए ये हो जाएंगे सौ का। मैं सिर्फ यहाँ पर एग्जाम्पल एक लेके बता रहा हूँ। अगर चक्रवृद्धि ब्याज यहाँ पर बोलता है तो जो आपका ये दस है ना, इसका भी आपका ब्याज लगेगा, तो इसका दस परसेंट यानी कि एक। तो दोस्तों अगर आप टोटल जोड़ देंगे, अगर ये पहली लाइन रहेगी तो ये एस आई हो जाएगा यानी कि साधारण ब्याज, और टोटल जो हो जाएगा आपका यानी दस दस बीस और इक्कीस, इक्कीस मतलब टोटल आपके इक्कीस जो हो जाएगी वो चक्रवृद्धि ब्याज हो जाएगा। तो उसी प्रकार से हम इसको करते हैं। देखिए कैसे इसको बहुत ही आसानी से कर लेंगे, आप चाहें तो फॉर्मूला से भी इसको कर सकते हैं, सिर्फ मैंने समझाने के लिए उतना समय लिया दोस्तों। तो देखिए यहाँ पर क्या बोला है, इसके बीच का अंतर क्या है, यहाँ पर बताया कि ये पंद्रह होगा, बस ये बता दिया है, ठीक है दोस्तों। और पांच प्रतिशत है ये आपको पता है। तो अगर पांच प्रतिशत, पांच परसेंट is equal to आपका क्या है पंद्रह, तो सौ परसेंट क्या होगा, तो इसमें बीस का गुणा करेंगे तो सौ प्रतिशत हो जाएगा। तो पंद्रह में आप बीस का गुणा कर दीजिए, पंद्रह दुना के तीस, तीस और एक जीरो बढ़ा देंगे दोस्तों, यानी बीस का गुणा करेंगे तो पंद्रह में बीस का गुणा करेंगे तो पंद्रह दुना के तीस और एक जीरो, यानी तीन सौ इसका जो है दोस्तों पहली लाइन में ये भराया होगा, ठीक है दोस्तों। तो जो हम पहली लाइन में एक साल का जो भर रहे थे तीन सौ जो हमारा आ रहा था दोस्तों, तो ये जो होता था ये क्या होता था, जो हमारा मूलधन होता था उसका पांच प्रतिशत यानी तीन सौ इक्वल टू जो है आपका दोस्तों पांच प्रतिशत है। इसमें भी बीस का गुणा करेंगे सौ करने के लिए तो यहाँ पर छह हजार आपका राइट आंसर आ जाएगा। ये मैं सिर्फ बताने के लिए कर रहा हूँ, ये एकदम समय आपको नहीं लगेगा, बस आप समझ जाए पंद्रह है, ये अंतर है, तो आप जानते हैं कि जो है पहले वर्ष में जो आपका एस आई रहा होगा उसी का ये मिला है। तो यहाँ पर पाँच परसेंट ये है तो आपका जो है बीस का गुणा कर देंगे सौ परसेंट यानी तीन सौ आपका आ जाएगा। तीन सौ ये भी पाँच परसेंट है क्योंकि ये दो साल का है, ठीक है। तो इसका जो है आप निकालेंगे तो बहुत ही आसानी से आप राइट आंसर छह हजार आप मूलधन इसका निकालेंगे। ए इसका राइट आंसर होगा दोस्तों। जो लोग सूत्र से करना चाहते हैं वो सूत्र से फॉर्मूला से भी कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, दूसरा नंबर प्रश्न बताइएगा दोस्तों कि आपको ये ट्रिक कैसा लगा, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन दोस्तों इसमें आपको बताना है, कोई नाव छह किमी की दूरी दो घंटे में धारा के साथ तथा तीन घंटे में धारा के विपरीत चलता है। मतलब कोई नाव है दोस्तों, इसमें क्या हो रहा है, धारा के साथ जब चल रहा है, छह किमी की दूरी है, दूरी जो है वो निश्चित है, ठीक है। तो यहाँ पर आपकी जो दूरी है उसको दो घंटे में धारा के साथ, यानी धारा के साथ प्लस होकर जो चल रहा है वो दो घंटे में पूरा कर ले रहा है और तीन घंटे में धारा के विपरीत जो चल रहा है। तो आपको बताना क्या है, यहाँ पर नाव की चाल नहीं, यहाँ पर धारा की चाल आपको बताना है। तो सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे दोस्तों। पहले आप करने का प्रयास कीजिए, डेढ़ किमी प्रति घंटा, दो किमी, तीन किमी या आधा किलोमीटर प्रति घंटा। तो सभी लोग बताएं दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा। पहले आप कमेंट बॉक्स में आंसर दे लीजिए दोस्तों, उसके बाद ही सॉल्व को देखिए। तो इससे आपका जो है तो आपको पता चलेगा कि कैसे आप कर सकते हैं या फिर कहां पर आप गलती कर रहे हैं, ये सब चीज़ें आपको पता चलेंगी। तो चलिए दोस्तों इसको बताते हैं। तो यहाँ पर हमने दोस्तों मान लीजिए जैसे आपको पढ़ाया गया होगा यू और वी मानने का, वैसे ही आप एक्स वाई या ए बी सी डी कुछ भी मान लीजिए। तो हम मान लेते हैं नाव की जो चाल है वो क्या है, एक्स है, और वाई जो है दोस्तों वो क्या है, धारा है।
ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों क्या हम यहाँ पर बताया गया है, तो यहाँ पर दोस्तों हमको बताना है, क्या बताना है, चाल। तो यहाँ पर दोस्तों बताई गई है घंटे में समय बताया गया है, तो चाल और समय दोनों अलग अलग है दोस्तों, तो हम इसको पहले चाल में कन्वर्ट करेंगे, यानी छह किमी की दूरी है दोस्तों। जब हम यहाँ पर x प्लस चेंज कर दे रहा हूं मैं थोड़ा सा, तो यहाँ पर ये बता रहा है कि अगर धारा के साथ चलेगा तो x प्लस यानी नाव और plus y is equal to दोस्तों आपका चाल में हम यहाँ पर निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर क्या बोला, दो घंटे लगते हैं, तो चाल क्या रहा होगा, दोनों को प्लस करेंगे तो छह बटा के दो यानी तीन, ठीक है, धारा के साथ। ये कैसे निकाला हमने, दूरी बटा के समय बराबर चाल, ठीक है, ये समझ सकते हैं आप। अब दोस्तों यहाँ पर x minus y is equal to आपका हो जाएगा, यहाँ पर छह बटा के तीन है, यानी मतलब सॉरी यहाँ पर तीन घंटा का समय लगेगा, यानी दो इसका चाल आ जाएगा, दूरी बटा के समय यानी कि चाल आपका दो घंटा आ जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों x प्लस वाई जो है यहाँ पर तीन आ चुका है और x माइनस वाई जो है दो आ चुका है। समीकरण दो आपको मिल गए, x plus y is equal to आपका कितना मिला है, तीन मिला है। यहां से दोस्तों देखिए, अगर जिन लोगों को पता है, मतलब पता ही होगा, बहुत ही आसानी से आप अगर भूल रहे हो तो देखिए यहाँ पर क्या होता है, अगर यहाँ पर समय का और चाल का अगर रिलेशन निकालें तो दोनों दोस्तों विपरीत होता है। तो यहाँ पर तीन और वहां पर अब जो मतलब x प्लस वाई यहाँ पर दो घंटे दिया है तो यहाँ पर तीन कर दीजिए, ऐसे भी कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। अगर आपको ये एक्स वाई का जो है आगे का प्रोसीजर जो पीछे मैंने आपको बताया वो नहीं करना है तो ठीक है, क्योंकि ये विपरीत होता है आप जानते ही हैं, ठीक है। और x minus y is equal to तीन घंटा दिया है, चाल में रहेगा तो क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा, क्योंकि ये दोनों विपरीत होता है, ठीक है, और हमने निकाला भी है। तो यहाँ पर दोस्तों आप जो बस समीकरण का समीकरण एक और समीकरण दो, समीकरण दो दोनों को आप सॉल्व कर दीजिए पक्षांतर विधि से या जिस भी विधि से आप करना जानते हो, तो इसको आप सॉल्व करेंगे तो x हमने क्या माना था, नाव का, तो नाव का निकल जाएगा दोस्तों। तो नाव का नहीं, हमारा हमको धारा का निकालना है, यानी y is equal to निकालना है दोस्तों। तो यहाँ पर हम देखते हैं तो यहाँ पर विपरीत हो जाता है, तो यहाँ पर ये प्लस है तो माइनस हो जाएगा, यानी यहाँ पर माइनस हो जाएगा, यहाँ पर माइनस है तो प्लस हो जाएगा, और यहाँ पर प्लस है तो माइनस हो जाएगा, ये दोनों कट जाएगा दोस्तों। यहाँ पर ये दोनों प्लस हो जाएगा, यानी टू वाई आ जाएगा दोस्तों, और इस ये घट जाएगा, एक हो जाएगा, यानी y is equal to यानी धारा is equal to एक बटा दो यानी कि आधा किलोमीटर प्रति घंटा इसका राइट आंसर आ जाएगा दोस्तों। इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। दोस्तों जिन लोगों को नहीं समझ में आया वो फिर से वीडियो को पॉज करके या रिवाइंड करके देख सकते हैं, बहुत ही आसानी से आप इसको कर लेंगे, मेरा विश्वास मानिए दो तीन बार वीडियो को देखेंगे तो ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, तीसरा नंबर प्रश्न। दोस्तों देखिए तीसरा नंबर प्रश्न आपके पास आ चुका है। यहाँ पर आपको क्या बताना है, चार घंटियां दोस्तों यहाँ पर नौ सॉरी आठ नौ दस और पंद्रह सेकंड के अंतराल पे ये बजती हैं। चार घंटियां हैं, आठ नौ दस और पंद्रह सेकंड के अंतराल पर ये बजती हैं। ये घंटियां एक साथ कितने सेकंड पर बजेगी, मतलब ये एक साथ कब बजेंगी वो आपको बताना है दोस्तों। तो सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे और ऐसे प्रश्न को करने का एकदम आसान सा तरीका मैं आपको बताने वाला हूं। सभी लोग कमेंट बॉक्स में आंसर करके ही आंसर को देखें, देखते ही आप आंसर कर देंगे दोस्तों, ठीक है।
तो चलिए दोस्तों बताते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जब भी ये दे घंटी वाला ये क्वेश्चन जो एकदम फेवरेट है और हूबहू ऐसे ही क्वेश्चन आता है, दो पाँच आठ ऐसे करके कुछ भी आपका सेकंड में दे देगा। यहाँ पर आपको करना क्या होता है दोस्तों, देखिए यहाँ पर बोला है चार घंटियां हैं जो कि आठ नौ दस और पंद्रह सेकंड के अंतराल में बजेंगी। सेकंड की जगह पे जो आपका मिनट घंटा कुछ भी दे सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो ये बोलता है कि बजती हैं इतने इतने अंतराल पर, मतलब नौ सेकंड मतलब आठ सेकंड पे कोई बजा, कोई नौ सेकंड पे, कोई दस सेकंड पे, ऐसे करके बज रहा है, ठीक है। तो दोस्तों ये जब बज रही हैं तो ये कब एक साथ बजेंगी, तो जो इन लोगों का एलसीएम होगा वही इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आप अगर आप दोस्तों आठ नौ दस और पंद्रह का सबका एलसीएम निकालेंगे दोस्तों तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, तीन सौ साठ सेकेंड इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और दोस्तों एक और चीज मैं बता दूं, यहाँ पर मिनट में भी दे सकता है, तो आप जानते हैं साठ से आप इसको जो है काट देंगे तो आपका सही आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो छह इसका छह मिनट इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो मिनट में अगर देता है तो, लेकिन दोस्तों यहाँ पर अगर आप चाहें तो एलसीएम यानी कि जो है लसप, यानी कि यहाँ पे आप लघुत्तम समापवर्तक आप चाहें तो निकाल सकते हैं। आप सभी लोग जानते होंगे, पहले दो से ले जाएंगे तो जो जो कटेगा, यानी कि चार हो गया, ये नौ नहीं नहीं कटेगा, ये पाँच हो जाएगा, ये पंद्रह हो जाएगा, फिर दो से ले जाएंगे, ऐसे करेंगे दोस्तों, फिर लास्ट में सबका मल्टीप्लाई करते हैं तो आपको आंसर यही मिलेगा तीन सौ साठ सेकंड, ठीक है। इसका राइट आंसर जो दोस्तों वो सी हो जाएगा, ठीक है। जब भी ये क्वेश्चन आए बस आपको फटाक से क्या करना है, जो चीज आपका दिया है उसका एलसीएम निकालिए, लसा निकालिए, उसको राइट आंसर करिए, ठीक है। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है दोस्तों, इसमें आपको क्या करना है, यहाँ पर क्वेश्चन में बताना है दोस्तों, दिनेश और राम अलग अलग किसी एक कार्य को क्रमशः, मतलब एक ही काम है और ये अलग अलग कर रहे हैं, अस्सी और एक सौ बीस मिनटों में पूरा कर सकते हैं। दिनेश जो है अस्सी और राम जो है एक सौ बीस मिनट में ये पूरा कर सकते हैं। यदि दोनों एक साथ उसी कार्य को करते हैं तो कितना समय लगेगा वो आपको बताना है। तो सभी लोग इसको बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। पहले आप करने का प्रयास कीजिए, कमेंट बॉक्स में आंसर दे लीजिए, उसके बाद ही आंसर को मिलाइए। सभी लोग कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर जरूर करेंगे, बहुत ही आसान सा प्रश्न है। तो दोस्तों चलिए बताते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले दिनेश के लिए हम डी लिख लेंगे और राम के लिए आर लिख लेंगे। तो यहाँ पर ये दोस्तों मिनटों में ये काम कर रहे हैं, ठीक है। तो ये दिनेश जो है ये अस्सी मिनट में काम को कर ले रहा है, एक सौ बीस मिनट में जो है राम कर ले रहा है। तो दोस्तों कोई भी काम होगा तो इन दोनों का एलसीएम ही इसका काम होगा। तो यहाँ पर आप बड़ी संख्या जो देख रहे हैं उससे एलसीएम लगा सकते हैं। तो यानी कि आठ से चौबीस भी कट जाएगा और बारह भी कट जाएगा, यानी दो सौ चालीस इसका जो है एलसीएम आ जाएगा दोस्तों। तो अगर यहाँ पर आप भाग देंगे तो ये दो हो जाएगा, ये तीन बार में ले जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना होगा, यहाँ पर दोस्तों ये काम कर रहा है दिनेश, जो काम कर रहा है वो तीन की स्पीड से कर रहा है, ठीक है। और यहाँ पर जो है दोस्तों मतलब जो भी आपका समय होता है वो मैंने आपको पहले ही बताया था, जो एफिशिएंसी होगी, जो आपके करने की क्षमता होगी, उसका उल्टा होता है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर जो है राम जो है वो दो की स्पीड से कार्य कर रहा है, यानी इन दोनों को प्लस अगर हम कर देंगे तो तीन दो पांच की स्पीड से काम होगा, ठीक है, ए प्रति मिनट। तो यहाँ पर कितने मिनट लगेंगे, एक सौ, सॉरी, दो सौ में पाँच का भाग दे देंगे तो बहुत ही आसानी से आप आंसर कर देंगे, क्योंकि दो के स्पीड से एक कर रहा है, तीन के स्पीड से एक कर रहा है, ठीक है। तो पंचौ के आपका जो हो जाएगा बीस, बीस चार उतरेगा, फिर जीरो आठ पाँच चालीस, यानी कि आपका राइट आंसर दोस्तों 48 मिनट इसका हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी में है, ठीक है। जिन लोगों को नहीं समझ में आया वीडियो को दो तीन बार आप देखिए, जो भी क्वेश्चन में आपको डाउट हो आप देख लीजिए, दो तीन बार देखेंगे समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट और लास्ट प्रश्न आ चुका है दोस्तों, लास्ट क्वेश्चन आ चुका है। यहाँ पर आपको क्या बताना है, देखते हैं कौन कौन लोग इसका सही जवाब देते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको क्या बताना है दोस्तों, घन घनाभ आप सभी लोग जानते हैं दोस्तों, उसी से ये प्रश्न है। यदि घन के प्रत्येक सिरे को दोस्तों, कोई घन है उसका प्रत्येक सिरा को जो है पचास प्रतिशत बढ़ा दिया जाता है, पचास प्रतिशत उसके सिरे को बढ़ा दिया जाता है, तो दोस्तों क्या होता है, तो सतह के क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी, उसके सतह के क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी, ये आपको बताना है, ठीक है। सभी लोग आंसर करेंगे, जल्दी से दोस्तों बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों सभी लोग कमेंट बॉक्स में आंसर दे के ही जो है आंसर को अपने देखें। तो चलिए दोस्तों इसको बताते हैं कैसे इसको करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले एक फॉर्मूला आप लोग याद रखिए दोस्तों, सतह का जो क्षेत्रफल होता है, अगर जब भी ऐसा क्वेश्चन दे, सतह का क्षेत्रफल में वृद्धि, प्रतिशत में जो वृद्धि होगी उसको कैसे आप निकालेंगे, क्षेत्रफल में प्रतिशत में जो वृद्धि होगी, इसको मैं लिख नहीं पा रहा हूं दोस्तों, ठीक है। तो उसको आप कैसे निकालेंगे, two x plus x square बटा के सौ, ठीक है। अब दोस्तों यक्स क्या है, यक्स यही जो है प्रतिशत में उसके जो जो सिरे हैं बढ़ाया जाएगा वही है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों इसको आपको क्या याद रखना है, two x plus x square बटा के हंड्रेड। इसको अगर आप याद रखेंगे तो बहुत ही आसानी से आप कर लेंगे, ठीक है। जब भी ये सतह वाला क्वेश्चन देता है तो ऐसा ही हूबहू आपका देता है, तो ये आप फॉर्मूला याद रखेंगे तो बहुत ही आसानी से आप कर लेंगे। तो यहाँ पर टू, टू इंटू आपका पचास हो जाएगा, ठीक है, और आपका प्लस में यानी कि एक्स स्क्वायर यानी पचास का स्क्वायर बटा के सौ, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा दोस्तों, इसको अगर आप करेंगे तो ये सौ प्रतिशत हो जाएगा, माने सौ हो जाएगा, सॉरी प्रतिशत नहीं, सौ हो जाएगा, ठीक है, प्लस प्रतिशत में इसका राइट आंसर आएगा, ठीक है, प्लस यहाँ पर पचास गुणे पचास, पचास गुणे पचास, ठीक है, और बटा के आपका सौ, ठीक है। तो यहाँ पर आप इससे ये दोनों जीरो काट दीजिए, ये हो जाएगा पच्चीस, पच्चीस और प्लस आपका सौ यानी 125 इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। 125 प्रतिशत की वृद्धि उसकी सतह के क्षेत्रफल में हो जाएगी। इसका राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए दोस्तों ये था गणित का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट फोर। अगर आपने तीन पार्ट और नहीं देखे दोस्तों तो इस वीडियो को लास्ट में जो है आपका एक प्लेलिस्ट खुलेगा, उसके सारे वीडियोस को दोस्तों देख जाइए। आशा करते हैं दोस्तों कि हमारा प्रयास, हमारे वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ हमारे मोटिवेशन के लिए वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। साथ ही साथ अगर आपने Dekho Sikho Study यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो नीचे रेड का बटन है सब्सक्राइब, बगल में एक बेल आइकन है Dekho Sikho Study जो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आने वाले सभी वीडियोस के अपडेट तक मिलते रहे। देखते रहिए Dekho Sikho Study. मिलते हैं वीडियो में, धन्यवाद।